Hello friends, good morning. मैं अशोक और आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल ए के ऑफिशियल stenography सीरीज़ में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए dictation 70 शब्द प्रति मिनट लेके आया हूँ। दोस्तों, dictation के साथ साथ आपको विराम चिन्ह, कोमा और शब्द शुद्धि के बारे में भी बताया जाएगा। दोस्तों, यह dictation राजस्थान high court, विधानसभा, SSC, SSB, BSF, CRPF, CISF, ITBP, NTPC, railway और भी ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जिनमें यह डिक्टेट की जाती हैं। दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि प्रतिदिन आपको नई नई dictation मिल सके। दोस्तों, आप लोग अगर स्टेनो सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने वीडियो बना रखे हैं, आप लोग वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
dictation स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। पिछले हफ्ते भारतीय विदेश नीति के हिसाब से दो घटनाएं अचानक हुई, लेकिन यह दोनों ही महत्वपूर्ण रही। विराम। पहली कोमा भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की चीनी रक्षा मंत्री वेई फेंगहे से भेंट और दूसरी कोमा तेहरान रुककर ईरान के रक्षा मंत्री से उनकी भेंट। विराम। ये दोनों घटनाएं पूर्व नियोजित और सुनिश्चित नहीं थी, लेकिन इनके परिणाम भारतीय विदेश नीति की दृष्टि से सार्थक हो सकते हैं। विराम। ध्यान देने लायक बात यह है कि जब राजनाथ के मास्को में शंघाई सहयोग संगठन की बैठक में भाग लेने की खबर छपी तो विदेश मंत्रालय ने साफ साफ कहा कि हमारे रक्षा मंत्री चीन के रक्षा मंत्री से वहाँ बात नहीं करेंगे, लेकिन बात हुई और दो घंटे हुई। विराम। चीनी रक्षा मंत्री फेंगहे ने तीन बार अनुरोध किया कि वे भारत के रक्षा मंत्री से मिलना चाहते हैं और वे खुद चलकर उनके होटल आए। विराम। चीन के इस शिष्टाचार का एक कारण यह भी हो सकता है कि भारत ने पिछले एक डेढ़ हफ्ते में पेंगांग झील के दक्षिण में चुशुल क्षेत्र की पहाड़ियों पर कब्जा कर लिया है। विराम। चीन को यह संदेश पहुंच चुका है कि भारत दबने वाला नहीं है। दोनों रक्षा मंत्रियों ने अपनी अपनी सरकार के पहले से जाहिर रवैये को जरूर दोहराया, लेकिन सारे मामलों को बातचीत से सुलझाने की पेशकश की। विराम। भारत के सैनिकों का बलिदान हुआ है और भारत में प्रतिशोध का भाव बढ़ा हुआ है, कॉमा इसके बावजूद रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अपनी बातें सलीके से पेश की। विराम। चीनी रक्षा मंत्री और साथ बैठे उनके अफसरों पर इस बात का काफ़ी असर हुआ कि राजनाथ जी ने दोनों देशों के बीच शांति के लिए चीनी दार्शनिक कन्फ्यूशियस की ऐतिहासिक उक्ति उद्धव की। विराम। शायद इसी का परिणाम है कि अगले दो तीन दिन में भारत के विदेश मंत्री जयशंकर की मॉस्को में चीनी विदेश मंत्री से भेंट होगी। विराम। चीनी रक्षा मंत्री का चीन की कम्युनिस्ट पार्टी में ऊंचा स्थान है और राजनाथ भी मोदी मंत्रिमंडल में सबसे वरिष्ठ हैं। वह भाजपा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। विराम। इसी तरह वेई फेंघे चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग के नज़दीकी माने जाते हैं। विराम। अब तक हमारे विदेश मंत्री और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार चीनी नेताओं से कई बार बात कर चुके हैं। विराम। लेकिन मास्को में हुए उक्त संवाद का असर कुछ बेहतर ही होगा। विराम। यह असंभव नहीं कॉमा जैसा कि मैं शुरू से कह रहा हूं कि अब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग के बीच संपूर्ण भारत चीन सीमांत को पक्का करने पर सीधी बात हो सकती है विराम। यह ठीक है कि भारत चीन दोनों की जनता आवेश में है, लेकिन दोनों देशों के नेता जानते हैं कि सीमांत पर युद्ध हुआ तो दोनों के लिए उन्नीस सौ बासठ से भी ज़्यादा विनाशकारी होगा विराम। दोनों देशों के शीर्ष नेताओं ने अभी तक कोई भी उत्तेजक बात नहीं कही है विराम। इसका अर्थ यह बिल्कुल नहीं कि भारत चीनी अतिक्रमण को चुपचाप बर्दाश्त कर लेगा विराम। भारत की सैन्य तैयारी में कोई कमी नहीं है। सैन्य तैयारी के साथ साथ कूटनीतिक मुस्तैदी भी भारत पूरी तरह दिखा रहा है विराम। दोस्तों, मुझे आशा है कि आप लोगों को हमारे वीडियो पसंद आया है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। और दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि प्रतिदिन आपको नई नई डिक्टेशन मिल सकें। Thank you दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।